So guys welcome back to another video. तो इस video में भी मैं आप लोगों को हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो video को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। और कोई भी अगर चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर देना, ताकि आप लोगों तक हिप हॉप का अपडेट्स जाते रहे। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे कलमकार म्यूजिक के बारे में। तो मृणाल शंकर का एक नया ट्रैक आउट हुआ है जिसका नाम है लिसन अप। तो ट्रैक तो बहुत सही लगा, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके सुनना और बताना कैसा लगा। तो अभी हम लोग बात करेंगे MC Stan का होमी आकाश के बारे में। तो 2020 साल के अक्टूबर को आकाश के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज हुआ था, IPC 307, IPC 323, IPC 34। So basically matter ये हुआ था
कि आकाश, सन्नी और प्रशांत
तीनों एक साथ थे। तो प्रशांत ने आकाश को फट्टू फट्टू बोलकर मजाक ले रहे थे और जिसके बाद आकाश को गुस्सा आ गया और उसने कुछ दिन बाद प्रशांत के ऊपर हमला कर दिया। तो इसका एक्सप्लेनेशन देते हुए एक भाई ने एक video डाले थे, आप लोग video देख लो।
ट्वेल्थ अक्टूबर को मुंबई के वकोला पुलिस स्टेशन में एक एफआईआर दर्ज होती है आकाश धनतरम कदम के नाम से। जी हाँ, आकाश का जो रियल नेम है वो है आकाश धनतरम कदम। इस इंसान के ऊपर आईपीसी की धारा 307 के तहत हाफ मर्डर करने के लिए, किसी इंसान को जान से मारने की कोशिश करने के लिए, उसके ऊपर चाकू से हमला करने के अपराध में। दूसरी धारा आईपीसी 323 के तहत अगर तुमने किसी भी इंसान को चोट लगा दी और अगर उसने केस कर दिया, मतलब कि अगर तुमने उसको किसी प्रकार की चोट लगा दी और अगर उसने केस कर दिया तो तुम्हारे ऊपर 323 की धारा लगेगी ही लगेगी, और वही धारा लगी थी आकाश के ऊपर। तीसरी धारा आईपीसी 334 के तहत अगर तुमने किसी भी इंसान के ऊपर अचानक से हमला कर दिया, मतलब किसी ने तुमको भड़काया और फिर तुमने उसके ऊपर हमला कर दिया, तो तुम्हारे ऊपर 334 की धारा लगेगी, और वही धारा लगी थी आकाश के ऊपर। और इन सभी चीजों की स्टार्टिंग हुई तीन दोस्तों से, आकाश, सनी और प्रशांत। प्रशांत ने आकाश को फट्टू फट्टू बोल के चिढ़ाया हुआ था, इसीलिए आकाश की खोपड़ी घूमी हुई थी। उसने ये सोच लिया था कि इसको तो धरना है किसी ना किसी दिन, और इसीलिए आकाश ने भी उसको जान से मारने की धमकी दी हुई थी। फिर एक बार वो लोग Indira Nagar Godevi Vakola pipeline road Santa Cruz east Mumbai में खड़े हुए थे। तीन दोस्तों के बीच आपस में चिलिंग चल रही थी। वहां पर गांजे को स्मोक करके रोल किया जा रहा था, आई मीन गांजे को रोल करके स्मोक किया जा रहा था। और तभी सनी ने अपनी पैंट में से चाकू निकाल के दी आकाश को, और फिर आकाश पीछा करने लगा प्रशांत का, और पीछा करते करते ठास दिया आकाश ने प्रशांत को, मतलब कि उसके हाथ के ऊपर चाकू के वार किया, उसके पेट के ऊपर खून से लहू लुहान हो गया।
तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैटर क्या था।
और ये जो एलिगेशन है ये बिल्कुल लीगल है।
तो ये जो मैटर है सामने आने के बाद
जो kezzashi का मैटर है, आप लोग जानते हो कि kezzashi ने भी सन्नी, आकाश और MC Stan का मैनेजर वर्धमान मेहता के ऊपर लीगल एलिगेशन लगाई है कि इन तीनों ने मिलकर और दो चार बंदे मिलकर kezzashi को मारा था। तो काफी सारे लोग कह रहे हैं कि kezzashi का जो मैटर है वो सच हो सकता है। तो इस पर आप लोगों का क्या सोच है comment में जरूर बताना। तो बस इस video में तो इतना ही, मिलता है आप लोगों से एक नई video में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.